व्लिख्व में अगर आप किसी वीचित विशुत में पॉफेट होना चाहते तो उसके लिए कुछ प्रॉसेस हैं जिसको हम अक्सर फॉलो करते हैं सबसे पहले मुस्टिज की practice को start करते हैं जब हमें लगता है कि practice पूरी हो चुकी है उसके बाद हम उसका test देते हैं अगर test हमने clear कर लिया बिना उतरनी mistake तो हम दुबारा से उसको repeat नहीं करते हैं और in case कुछ गलती हां हम से हो रही है अब तक मैंने आपको काफी चीज़े इंग्लिश में सिखाएं टैंस क्या होते हैं उनकी practice करनी है प्रिपोजिशन क्या होती है आज में दोस्तों को चेक करने वाला हो कि आपने उसमें कितनी पफेटनेस ली है या नहीं लिए नहीं कि आपकी जो इंग्लिश प्राक्टिस है वो कैसी चल रही है इंकर फर्स ताम आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो it's okay आप भी इस इंग्लिश ग्रामर टैस्स में पाटिसिपेट कीजिए और देखिए आपकी जो बेसिक इंग्लिश ग्रामर है वो कितनी पॉफेट है इनकेस कुछ गलती आपसे होती है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाए उन सारी वीडियो के लिंक आपको मिल जाएंगे उसको देखिए और वहां से आप प्राक्टिस दुबारा से रिपीट आप वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखेंगे ताकि आपकी जो इंग्लिश ग्रामर मिस्टेक्स हैं वो दूर हो पाए तोपिक मैं आपको बताएं इंग्लिश ग्रामर टेस्स इसमें दो चीज़ें में आपकी चेक करूँगा एक तो टेंस और प्रपोजिशन पर इतना सा काम करना है कि करेक्ट ऑप्शन को अदेफाई करके वहाँ जो डैश उसमें पिल कर देना है ऐसे पांच संटेंस आपके सामने स्क्रीन पर आएंगे उनके छोटे-छोटे शोटे उप्शन भी आपको तीन दिखाई देंगे उनमें से आपको करेंट और पांच उप यह तो य-डैश-क्राइब यह जो डैश है दोस्तों उसके जो तीन ओप्शन आपको पर दिखाई दे रहें उनमें से एक को आपको सिलेक कर ले ना माइंड में स्टोर कर लीजी जो पहला आंसर आपका माइंड आपको बता रहे है बस वही स्टोर कर ले बाहरा आपको बाद में आप उसको मैच करके देखेगे आपने जो सोचा वह सही था या गलत था नेक्स से दोस्तों मारे पास वे स्कूल नहीं गई तो शी डैश नौट गो डू स्कूल ठीक है दोस्तों थर्ड संटेंस है मारे पास मैं खाना नहीं खा रहा था तो आई डैश नौट इट देखे दोस्तों तुमने मुझे पढ़ाया था तो यू डैश टॉट मी तो यह पांच संटेंसी से दोस्तों आई होपस आपके सबकी आंसर आपने मांड में सोच लिए होंगे अब नीचे आपको स्कूल पर अपने आंसर भी दिखाई दे रहोंगे अब आप अपने आंसर स करते हैं प्राफेट हो जायंगे प्र्क्テिस करके कुछ गलतिया भी हो रहे है तो दुभाए से प्रक्टिस करिये ताकि और जाधा परफेक्ट हो जायें डरने का दोस्तों काम ही नहीं करना हमें धरना हमें मंद से हटा देना है तो यह बात होंग अपने अच्छा स्कूर कि करेंगे आपको उनमें से करेक्ट वाला इडेंटिफाई करना है तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपने प्रिपोजिशन के टेस्ट को मैं कार से स्कूल जाता हूं तो आई गोडू स्कूल डैश का ठीके दोस्तों इंग्लिश आपको दिखाए दे रही उसका मिसिंग पॉर्चन है कि जो डैश आपको दिखाए दे रहा है उसके नीचे जो तीन ऑप्शन आपको दिखाए दे रहे उनमें से एक आपको महाँ पर फिट कर देना है बस इतना सा काम करना है तुम स्कूल जा रहे हो तो यूर गोइंग डैश स्कूल तो यह सकेंड ता हमारा डैश रूम तो डैश है दोस्तों उसके नीचे जो तीन ऑप्शन से उनमें से एक स्लैक करके बस अपने माइंड में सोच के बैट जाए उसके बाद जब अंसर आइंगे उनमें से आप उसको टैली करके देखना हम संडे को नहीं मिलेंगे तो वी विल नॉट मीट डैश तो अपने सारे अंसर अच्छे दिये तो इट मेंस आपकी फेपोजिस पॉफेट हो चुकिए आपका माइंड सही इंडिकेट आपको कर रहा है और इंकेस कुछ गल्तियां भी आपने किये तो इस ओके अब दुबारा से इंग्लिश लिंकर्स की वीडियो को देखिए आई ज़्यादा मिलेगा ताकि देरे देरे प्रैक्टिस करते करते हैं आपकी जो मिस्टेक्स हो खतम हो पाए और एक दिन हमाई जो इंग्लिश है वह एग्दम जियो एरर पर आजो हम पॉफेक्ट्ली उसमें हर चीज कर पाए चाहे हम लिखने की बात करें चाहे हम बोलने की ब भूलिए का दोस्तों ताकि आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन को टाइम टू टाइम मिलते रहे आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्यू सो मच